परिचाय आज डिनर बहुत स्वादिश्ट है और मैं इसका बहुत अच्छी तरह से आनंद ले रहा हूँ हाँ पिता जी, मैं आपसे सहमत हूँ, मैं भी डिनर का आनंद ले रहा हूँ अच्छा बेटा, मुझे नमक देना? हाँ पिता जी बेटा, क्या तुम मेरे एक प्रश्ण का उत्तर दे सकते हो? हाँ पिता जी, मैं कोशिश करूँगा ठीक है, तुम मुझे बताओ, चीनी और नमक के कड़ों की सनचनाए अलग-अलग क्यों होती है? हम, इसका कारण अलग-अलग घटक कड़ हो सकते है बेटे, तुम्हारा उत्तर सही है, लेकिन उचित नहीं है, मैं तुम्हें बताओंगा प्रतेक सनचना इन कड़ों के बीच रासाइनिक आबंद की प्रकृती पर निर्भर करती है चीनी के अणों में सहसाईयोजक आबंद होते हैं, जबकि नमक के अणों में आएनिक आबंद होता है ठीक है पिताजी, मैं कारण जान गया हूँ, और मैं इसके बारे में थोड़ा और जानना चाहता हूँ चात्रू, आज हम रासाइनिक आबंद और आणविंक सनचना की बारे में और अधियन करेंगे उत्यश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे रासाइनिक आबंद का वड़न करना अश्टक नियम और लुईस प्रतीकों को समझना आइनिक आबंद का वड़न करना आइनिक आबंद को प्रभावित करने वाले कारकों के बारे में जानना आइनिक योगिकों के गुणों की व्याख्या करना आबंद प्राचलों का वड़न करना अनुराद सनचना का वड़न करना और आबंद ध्रुनवणता के बारे में जानना परिभाशा प्रकृती में अधिकतर पदार्थ अणूओं के रूप में माजूद होते हैं जो समान या विभिन प्रकार के परमाणों का समों है विभिन रासाइनिक स्पिशीज में अनेक घटकों को सनलगन रखने वाले आकर्शन बल को रासाइनिक आबंध कहते हैं रासाइनिक आबंधों को विभिन प्रकार में वर्गी कृत किया जा सकता है जैसे आयनिक आबंध, सहसेयोजक आबंध, उपसेयोजक आबंध, धात्विक आबंध, हाइडोजन आबंध और वांडरवॉल बल रासायनिक आबंध की कौसेल लुईस अवधारणा पर्वानों सनचना के क्षेत्र में हुए विकास ने सहयोजक आबंध के विभिन सिध्धानतों के लिए आधार प्रदान किये इस क्षेत्र में प्रारंबिक योगदान डेवलिव कॉसेल और जी अन लुईस ने सन 1916 में दिया सर्वप्रतम सन्योजक्ता की कुछ तर्ग संगत व्याख्या प्रदान करने वालों में वे पहले थे जो उतक्रिष्ट गैसों की अक्रियता पर आधारित थी अश्टक नियम नियम के अनुसार विभिन तत्वों के परमाणू रासायनिक संयोजन में इस तरह से प्रवेश करते हैं कि परमाणू अपने सबसे बाहरी कोश में आठ इलेक्ट्रोनों का विन्यास प्राप्त कर ले वे ऐसा इलेक्ट्रोनों के इस्थानांत्रन द्वारा अथवा इलेक्ट्रोनों के आपसी सह भाजन द्वारा करते हैं। लुईस प्रतीक इन संकेतों के अनुसार तत्व का प्रतीक नाभिक तथा भीतरी कोश में इलेक्ट्रोनों को दर्शाता है। बाहरी कोश के इलेक्ट्रॉन प्रतीक को घेरे बिंदूओं द्वारा निरुपित किये जाते हैं। बिंदूओं की संख्या संयोजक्ता इलेक्ट्रॉनों की संख्या को दर्शाती है। तत्वों की सामाने संयोजक्ता, संयोजक्ता इलेक्ट्रॉनों से परिकलत की जा सकती है। तत्व की सामाने संयोजक्ता या तो बिंदूओं की संख्या की बराबर या आठ माइनस बिंदूओं की संख्या होती है। उधारण के लिए लीथियम, बेरिलियम, बोरॉन और कार्बन की समाने संयोजकता क्रमशा एक, दो, तीन और चार है। जबकि नाइट्रोजन, आक्सीजन, फ्लोरीन और नियोन की आठ माइनस बिंदूओं की संक्या है, अर्थात क्रमशा तीन, दो, एक और शुन है। लूइस प्रतीक पर आधारित उधारण आए, लूइस प्रतीकों पर आधारित एक उधारण लें। उध्क्रिष्ट गैस विन्यास के साथ आएनों के निर्मान हेतु, मैगनेशियम से फ्लोरीन परमाणों तक, इलेक्ट्रोनों के इस्थनांतरन को दर्शाने के लिए लूइस इलेक्ट्रोन बिंदू प्रतीकों का उप्योग करें। आईए हल देखें। परमाणों के लिए लूइस प्रतीक हैं। M-G परमाणों उतक्रिष्ट गैस विन्यास प्राप्त करने के लिए दो ईलेक्ट्रोनों का त्याग करता है। लेकिन एफ परमाणूं अपने सेयोजकता कोश को भरने के लिए केवल एक एलेक्ट्रोन क्रेहन कर सकता है। इसलिए दो एफ परमाणूं को एलेक्ट्रोन इस्थानांतरण में भाग लेना चाहिए। हमें इस इलेक्ट्रोन इस्थानांत्रण को इस तरह से दर्शा सकते हैं। आइनिक आबंद आइनिक आबंद का निर्मान एक पर्मानू से दूसरे पर्मानू तक एक या अधिक इलेक्ट्रोनों के इस्थानांत्रण द्वारा होता है। समानिता इस प्रकार का आबंध एक धात्विक और एक अधात्विक परमाणों के बीच अस्तित्व में आता है। विपरीत आविशित आयन आकर्शन के इस्तिर वैधित बल द्वारा परस परदए रहते हैं। आइनिक आबंध को वरीत आविश्यत आइनों को बांधने वाले आकर्शन के इस्थिर वैद्ध बल के रूप में परिभाशित किया जा सकता है। आइनिक आबंध निर्मान के दौरा आइनिक आबंध का विर्चन निम्नलिखित तीन चरणों में होगा। प्रधम चरण गैसिये धनाइनों का विर्चन इस चरण के लिए आविश्यक उर्जा आइनन उर्जा कहलाती है। दूसरा चरण गैसिये रिनाइनों का विर्चन इस चरण से मुक्त होने वाली उर्जा इलेक्ट्रोन बंधुता कहलाती है। तीसरा चरण, विप्रीत आवेशित आइनों की पैकिंग, नियेचन, आइनिक ठोस बनाती है. इस चरण में मुक्त होने वाली उर्जा, जालक उर्जा कहलाती है. अब इस तेर आइनिकाबंद के लिए कुल, मुक्त उर्जा, आवेश्यक उर्जा से अधिक होनी चाहिए. इस तेर आइनिकाबंद के लिए दशाएं हैं. परमानू बनाने वाले धनायन की आइनन उर्जा कम होनी चाहिए. परमानू बनाने वाले धनायन की इलेक्ट्रोन आइनिक आबंद और सहसेयोची आबंद के बीच अंतर आइनिक आबंद एक परमाणू से दूसरे परमाणू तक इलेक्ट्रोन के इस्थानांतरन द्वारा बनता है, जबकि सहसेयोची आबंद परमाणू के बीच परस पर सह भाजन द्वारा बनता है. आयनिक आबंद प्राया धात्विक और अधात्विक पर्माणों के बीच मौजूद होता है। और नहीं भी हो सकता है। आइनिक आबंद को प्रभावित करने वाले कारक कारक जो आइनिक आबंद के विड़जन का साथ देते हैं और इसकी समर्ध का भी निर्धारण करते हैं निमने हैं आइनन उर्जा आयनिक आबंद के विर्जन में धात्विक परमाणू इलेक्ट्रॉन त्याक कर धनायन बनाता है। इस प्रक्रिया के लिए आविशक उर्जा आयनन उर्जा के बराबर होती है। आइनन उर्जा का मान जितना कम होता है, परमाणों की धनाइन बनाने की प्रावरित्थी उतनी ही अधिक होती है. इलेक्ट्रोन बंधुता ये उर्जा तम्मुक्थ होती है जब कैसी ये परमाणों एक रिनात्म कायन बनाने के लिए इलेक्ट्रोन ग्रहन करते हैं. इस प्रकार इलेक्ट्रोन बंधुता का मान परमाणों को रिलाइन बनाने की प्रावरित्ती प्रदान करता है। इलेक्ट्रोन बंधुता का मान जितना अधिक होता है परमाणों की रिलाइन बनाने की प्रावरित्ती उतनी ही अधिक होती है। जाला कूर्जा इस प्रकार जब आयनिक ठोस का एक मोल गैसी आयनों के निविट संकुलन द्वारा बनता है तो उस समय मुक्त होने वाली उर्जा की मात्रा को जाला कूर्जा की रूप में परिभाशित किया जाता है। जाला कूर्जा का परिमाण निमनलिखित कारकों पर निर्भर करता है। आइनों का आकार, आइनों का आकार जितना छोटा होता है, अंत्रा नाभिक दूरी भी उतनी ही कम होती है, और अंत्रा आइनी का कर्शन उतना ही अधिक होगा, इसलिए जाला कूर्जा का परिमाण भी अधिक होगा. आइनों पर आवेश का परिमाण जितना अधिक होगा आकर्शन बल उतना ही अधिक होगा और जालग उर्जा का मान भी अधिक होगा आइनिक योगिकों के गुण आइनिक योगिकों के समाने गुण निम्न हैं ये ठोस अवस्था में विद्युत के कुछ आलग होते हैं लेकिन गलित या घुलित अवस्था में विद्युत के सुच आलग होते हैं आइनिक योगिकों के बीच की रासाइनिक अभी क्रियाएं अपने जलिये फिलियनों में सुसजित आइनों के बीच संयोजन में शामिल होती हैं ऐसी अभी क्रियाएं आइनिक अभी क्रियाएं कहलाती हैं प्राया आइनिक योगिक क्रिस्टलिये ठोसों के रूप में होते हैं। इनका गलनांक और कौथनांक अधिक होता है। इसका कारण विपरीत आवेशित आइनों के बीच बहुत शक्तिशाली स्थिर वैद्युत बल है। ये जल और अनिध्रुविये विलाइकों जिनका परावेद्युतांक अधिक होता है। इनमें गुलनशील होते हैं। ये आध्रुविये विलाइकों में अगुलनशील होते हैं। आबंध लंबाई और आबंध कौन आबंध लंबाई इसे किसी अणू में दो आबंधित परमाणों के नाबिक के बीच की सामय अवस्थादूरी के रूप में परिभाशित किया जाता है सह संयोजी त्रिज्या को लगभग उस परमाणों के कोर की त्रिज्या के रूप में माप जाता है जो आबंधित अवस्था में सनलगन परमाणों के कोर के संपर्क में होता है वांडर वॉल त्रिज्या अनबंधित आवस्था में संयोजी कोश सहित परमाणू का समग्र आकार निरुपित करती है आबंध कौन इस किसी अनु आयन के केंद्रिय परमाणू के आसपास उपस्तित आबंधन इलेक्ट्रोन युक्म को धारन करने वाले और भी टलों के बीच कौन के रूप में परिभाशित किया जाता है आबंध कौन को डिगरी के रूप में व्यक्त किया जाता है आबंध एन्थेलिपी और आबंध कोटी आबंध एन्थेलिपी इसे गैसी अवस्था में दो परमाणूं के बीच एक मोल के विशिष्ट प्रकार के आबंधों को तोड़ने के लिए आविशक उर्जा की मात्रा के रूप में परिभाशित किया जाता है आबंध एन्थेलिपी का मात्रक किलोर जूल प्रतिमोल है आबंध कोटी किसी अणों में दो परमाणूं के बीच आबंधों की संख्या आबंध कोटी कहलाती है आबंध कोटी के बढ़ने के साथ साथ आबंध एंथेलपी बढ़ती है और आबंध लंबाई घड़ती है अनुनाद सन्रचना अनुनाद की अवधारणा के अनुसार जब कभी एक लोई सन्रचना का एक अनुका ठीक ठीक वणन नहीं कर सकती तो समान उर्जा नाबिक की स्थितियों आबंधी और अनाबंधी इलेक्ट्रोनों के युग्मवाली कई सन्रचनाई संकर की वेध सन्रचनाओं के रूप में ल लूई सूत्रों द्वारा जिसमें से कोई भी यौकिक के अवलोकन किये गए सभी गुड़ों की व्याख्या करने में सक्षम है निरूपित किया जा सकता है तो अनुकी वास्तविक सन्रचना वेधन लूई सूत्रों का मत्यवर्ती होती है और ये अनुनाद संकर कहलाती है अपनी तरफ प्रतिकर्शित करके रणायन के इलेक्ट्रों अब्र को द्रोवित करते हैं इसके कारण आयने का बंध में सह संयोजक लक्षन विक्सिद होते हैं धनायन का आकार जिदना छोटा होता है इसकी ध्रुवनक्षमता उतनी ही अधिक होती है आभासी उतक्रिष्ट गैस विन्यास वाले धनायनों में उतक्रिष्ट गैस विन्यास वाले धनायनों से अपिक्षाक्रित अधिक ध्रोवनक्षमता होती है रणायन का आकार जितना बड़ा होता है इसकी ध्रोवनक्षमता उतनी ही अधिक होती है धात्विक आबंध और सहसेयोजक आबंध के बीच अंतर चलाएमान इलेक्ट्राणों के बीच आकर्शनबल और धनात्मक अश्टियां एक साथ मिलकर धात्विक आबंद बनाती हैं, जबकि एक यही या अलग-अलग तक्त्वों के सैयोजी परमाणों के बीच इलेक्ट्राणों का परस पर साजेदारी सहसैयोजक आबंद कहलाती है धात्रिक आबंद कमजोर आबंद है क्योंकि चलाएमान इलेक्ट्रोन एक साथ अनेक अश्टियों द्वारा आकर्शित किये जाते हैं जबकि सहसेयोजक आबंद मस्बूत आबंद होता है क्योंकि आबंदिद इलेक्ट्रोन युक्म दो नाबिकों द्वारा मस्बूती से आक परशित किये जाते हैं। परशित के बीच उर्जा का अंतर अनुनाद उर्जा कहलाता है। अनेक घटकों को सनलगन रखने वाले आकर्शन बल को रासाइनिक आबंध कहते हैं। अश्टक नियम के अनुसार विभिन तत्वों के परमाणूं रासाइनिक संयोजन में इस तरह से प्रवेश करते हैं कि परमाणूं अपने सबसे बाहरी कोश में आठ इलेक्ट्रोनों का वन्याज प्राप्त कर ले। लुईस प्रतीक संकेतों में तत्व का प्रतीक, नाभिक तथा भीत्री कोश में इलेक्ट्रोनों को दर्शाता है। जब गैसिय परमाणूं एक रिनात्मक आएन पनाने के लिए इलेक्ट्रोन ग्रहंड करते हैं। जब आएनिक ठोस का एक मोल गैसिय आएनों के निविड संकुलन द्वारा बनता है, तो उस समय मुक्त होने वाली उर्जा की मात्रा को जालक उर्जा की रूप में परिभाशित किया जाता है। आबंध कोण को किसी अणू आयन के केंद्रिय परमाडों के आसपास उपस्थित आबंधन इलेक्ट्रोन यक्म को धारन करने वाले और्बी टलों के बीच कोण के रूप में परिभाशित किया जाता है। आबंध कोन को डिगरी के रूप में व्यक्त किया जाता है। आबंध एंथेलभी को गैसी अवस्था में दो परमाणों के बीच एक मोल के विशिष्ट प्रकार के आबंधों को तोड़ने के लिए आवशक उर्जा की मात्रा के रूप में परिभाशित किया जाता है। झाल झाल